वाई स्क्वायर अपॉन में नाइन माइनस का एक्स स्क्वायर अपॉन में ट्वेंटी सेवन इक्वल टू वन। अब देखिएगा कि यहाँ पे हम जो पैराबोला में देखते थे ना कि भाई वाई स्क्वायर का डिनोमिनेटर देखिए, एक्स स्क्वायर का डिनोमिनेटर देखिए, वो यहाँ पे नहीं देखते हैं। हम यहाँ पे सीधा कंपैरिजन इनकी स्टैंडर्ड फॉर्म से करते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे चलते हैं। ये बात है, समझ में आ गई बात। तो यहाँ पे वो नहीं चलना है कि सर आप तो वो वाला रूल नहीं लगा रहे हो कि यहाँ पे डिनोमिनेटर किसका ज़्यादा है किसका कम हो, वो नहीं चलेगा, यहाँ पे सीधा फॉर्म चलेगी, ठीक है। तो देखिएगा कि हम क्या करेंगे कि अबव हाइपर हाइपरबोला इक्वेशन कौन सी है, compare comparing with comparing with standard form. Standard form कौन सी अपने पास देखिएगा कि वाई स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर अपॉन में बी स्क्वायर, ये वाली। तो ये वाली यहाँ से कराते ही आपके सामने देखिएगा कि ये अब देखिएगा कि यहाँ पे y की गवर्नमेंट बनेगी, इसका मतलब पैराबोला कहाँ पे बनने वाला है, y पे। अब डिनोमिनेटर नहीं देखते हैं, बस अपने इक्वेशंस में देखते हैं। यदि पहले y आ रहा है ना तो इसका मतलब y की गवर्नमेंट बनने वाली है। तो यहाँ से जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ से देखिएगा कि ए कंपैरिजन कराएंगे तो अपने पास ए की वैल्यू तो कितनी है, थ्री है, और बी की वैल्यू कितनी है देखेंगे तो ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे देखिएगा कि इसका ट्वेंटी सेवन है, तो देखिएगा कि क्या लिख सकते हैं हम इसको अंडर रूट में, इसको लिख सकते हैं थ्री अंडर रूट थ्री लिख सकते हैं बी। जैसे आप इसका स्क्वायर करोगे तो नाइन और ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। तो ये अपने पास देखिएगा कि बी आ गया। अब अपने को क्या चाहिए, सी चाहिए। सी चाहिए तो हम क्या जानते हैं सी, तो यहाँ से देखिएगा कि हम क्या जानते हैं, we know that C equal to क्या होता है, अंडर रूट में ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर। तो यहाँ से सी क्या आएगा अपना, यहाँ पे कितना है कि ट्वेंटी सेवन प्लस का कितना है अपने पास, यहाँ पे नाइन है, तो यहाँ से देखिएगा कि ये क्या आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। तो यहाँ से थर्टी सिक्स आया, थर्टी सिक्स से अंडर रूट से बाहर लाओ इसको सिक्स आएगा। यहाँ तक क्लियर है आपकी बात है? तो क्लियर है। तो यहाँ पे सी और ए की वैल्यू आ गई। ये पैराबोला कौन, हाइपरबोला सॉरी हाइपरबोला कौन सा बनेगा अपनी इस जंग में, तो देखिएगा कि कारगिल की जंग हो रही, तो इसी प्रकार से अपनी हाइपरबोला की जंग है, तो हाइपरबोला की जंग को हमें जीतना है। तो यहाँ से देखिएगा कि ये इस पे बनेगा, तो ये देखिएगा कि इधर इधर खुलेगा नीचे की तरफ, और ये देखिएगा कि ये पैराबोला आएगा यहाँ पे। यानी पैराबोला बनाने का मेरा यहाँ पे आपको जो पर्पज है वो है कि हम पूरा कन, कन, यानी कि पूरा कंप्लीटली क्वेश्चन को रीड आउट करें इस प्रकार से। तो यहाँ से यहाँ से देखिएगा कि यहाँ पे देखिएगा कि अपने पास क्या है। अब यहाँ से देखो फोकस एफ वन तो ये है अपने पास, यहाँ पे एफ टू है और इसके कोऑर्डिनेट जीरो और यहाँ पे क्या आएगा माइनस का सी और यहाँ पे क्या आएगा सी प्लस और यहाँ पे इसके वर्टेक्सिस क्या आने वाले हैं ए कोमा जीरो आने वाले हैं। यहाँ पे वर्टेक्सिस क्या आने वाले हैं वो आने वाले माइनस का ए कोमा, इसका सेंटर देखिएगा कि जीरो कोमा जीरो है और ये देखिएगा कि ये कौन सा एक्सिस है अपने पास, ये एक्स एक्सिस है और यहाँ से एक्स डैश आ गया और ये अपने पास वाई डैश है और ये अपने पास वाई है। यहाँ तक की बातें क्लियर है आई होप आपको। तो यहाँ से हमें तीन चार चीज़ों के बारे में कंक्लूड कंक्लूजन निकालना है, तो देखते हैं। तो यहाँ से पहला पॉइंट अपने पास देखिएगा कि क्या आता है, कोऑर्डिनेट्स ऑफ फोकी पॉइंट्स। तो इसको क्या लिखते हैं हम सी से, यहाँ पे फोकी पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स देखिएगा वो अपने पास आते हैं प्लस माइनस के सी कोमा जीरो। तो यहाँ से सी की वैल्यू कितनी है अपने पास, प्लस माइनस का सी इक्वल टू जीरो। यहाँ से ये एक चीज़ क्लियर होती है अपनी। तो सेकंड है वो अपने पास ये आएगा वर्टेक्सिस। वर्टेक्सिस वर्टेक्सिस में देखिएगा कि plus minus a comma zero, तो यहाँ से ए की वैल्यू देखिएगा कि क्या है वो अपने पास प्लस ये जीरो हो गया, यहाँ तक क्लियर है। लेंथ ऑफ क्या चाहिए आपको, लेंथ ऑफ एल आर चाहिए, एल आर चाहिए तो वो क्या आएगी अपने पास टू बी स्क्वायर अपॉन में ए। तो यहाँ से बी तो कितना है, बी है वो अपने पास देखिएगा कि two into twenty seven upon में कितना है सिक्स, ए चाहिए ना। तो यहाँ से देखिएगा कि थ्री टाइम्स गया, टू इंटू ये नाइन टाइम गया तो ये एट एटीन बचा, यहाँ से ये आया। अब अपने को क्या चाहिए, इनसेंट्रिसिटी सी चाहिए, तो सी चाहिए तो अपने पास सी की वैल्यू तो सिक्स है, सी यहाँ पे सी देखिएगा कि सी अपॉन में ए का फॉर्मूला आता है, तो सी इक्वल टू ये है और ए इक्वल टू टू है, ए इक्वल टू कितना है थ्री है, सॉरी ए इक्वल टू अपने पास है थ्री। तो यहाँ से जैसे सोल्व करोगे तो टू आएगा, यही अपने पास क्या आएंगे आंसर्स।